Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक शॉर्ट वीडियो क्रिएटर हैं, आपका शॉर्ट्स का चैनल है, आप शॉर्ट्स बनाते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन का ही यूज़ करके बनाते हैं और आप जब भी अपने मोबाइल फ़ोन से शॉर्ट वीडियो को अपलोड करते हैं तो आपको thumbnail का ऑप्शन वहाँ पे दिखाई नहीं देता। मतलब आप अपनी वीडियो के ऊपर, अपनी शॉर्ट्स के ऊपर thumbnail नहीं लगा पा रहे हैं, आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आया हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से अपनी शॉर्ट वीडियो के अंदर भी thumbnail लगा सकते हैं अपने मोबाइल से ही। तो फ्रेंड्स, वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले जो अपने यूट्यूब की जो एप्लीकेशन है हमारी, हमें उसे ओपन कर लेना है। तो मैं इस यूट्यूब की एप्लीकेशन पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ और अपने चैनल के अंदर आपको लॉगिन कर लेना है। मैंने एक डमी चैनल से इसमें लॉगिन कर लिया है। तो हमें सबसे पहले अब यहाँ पे शॉर्ट अपलोड करनी है। तो यहाँ पे नीचे आपको सेंटर में प्लस का आइकन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्रिएट ए शॉर्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है।
तो यहाँ पे आप अपनी कोई क्रिएट भी कर सकते हैं शॉर्ट वीडियो, या आपकी गैलरी में पड़ी है। तो मैं आपको दिखाने के लिए, सिखाने के लिए एक वीडियो यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ गैलरी में से। यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में नीचे बॉटम में जो आइकन दिख रहा है आपको बॉक्स, इस पर क्लिक करके हम गैलरी में चले जाएंगे और वहाँ से एक वीडियो को अपलोड कर लेंगे। तो मैं जल्दी से एक डमी वीडियो यहाँ पे अपलोड कर
हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप कोई भी टाइटल दे देंगे। तो मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ, तो मैंने डेमो रख दिया, ठीक है। विजिबिलिटी मैंने अनलिस्टेड ही रखी है, तो विजिबिलिटी पे क्लिक करेंगे आप। यहाँ पे इसे आप ट्राई करें, जब ऐसे अपलोड करते हैं तो अनलिस्टेड ही रखें पहले, ठीक है, बाद में उसे पब्लिक करें। तो यहाँ पे सिलेक्ट ऑडियंस का एक ऑप्शन है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, नो कर दूंगा, no it's not made for kids, ठीक है, और अपलोड शॉर्ट पे क्लिक कर दूंगा। तो अब जब तक ये अपलोड हो उससे पहले ही हमें अपने वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये डेमो वीडियो जो है वो अपलोड हो रही है, अभी हुई नहीं है, ठीक है। तो ये जब तक अपलोड नहीं होती उस बीच में ही हम अपना thumbnail इसमें लगा देंगे, ठीक है। आपको जो प्रॉब्लम आ रही थी वो इसीलिए आ रही थी कि आप इसे अपलोड कर देते हैं और फिर आपको thumbnail का ऑप्शन नहीं मिलता। तो ये अपलोड होने दीजिए, अभी इसे अपलोड नहीं हुई है पूरी, ठीक है, पेंडिंग दिखा रहा है, अभी अपलोडिंग में चल रही है, ठीक है। तो हम सिंपल इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो पेंसिल का जो आइकन है एडिट वाला, इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें पेंसिल का आइकन मिल गया है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप कस्टम thumbnail का ऑप्शन हमारे पास आ गया। तो अब हम अपनी गैलरी में से कोई भी thumbnail जो यहाँ पे लगाना चाहते हैं वो यहाँ पे क्लिक करके हम गैलरी में से कोई thumbnail यहाँ पे लगा देंगे। तो मैं यहाँ पे कस्टम thumbnail पे क्लिक करके गैलरी में से एक thumbnail ले लेता हूँ। तो मैंने आपको सिखाने के लिए ये thumbnail यहाँ पे लगा दिया है और सिंपल हमें डन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं मेरी जो ये वीडियो है और यहाँ पे सेव कर देना है इसे। तो आप देख सकते हैं मेरी इस वीडियो के ऊपर और ये वीडियो भी अपलोड हो गई है जो शॉर्ट है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे thumbnail लग चुका है इसके ऊपर। तो इस तरीके से आप भी अपनी शॉर्ट वीडियोस के अंदर thumbnail लगा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही thumbnail अपनी Short Video के ऊपर लगा सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.